जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं SSC MTS. जी हाँ दोस्तों, SSC MTS में जो है पूछे गए स्टैटिक जीके के अब तक के जो है सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो है 40 प्रश्न, और ये ऐसे प्रश्न हैं जो कि बार-बार यही प्रश्न पूछे जा रहे हैं और आने वाले शिफ्टों के लिहाज से अगर देखा जाए तो ये प्रश्न भी जो है बेहद ही इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए होने वाला है। तो आप लोग अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आप लोग जो है अभी अभी आपके पास वक्त है, आप लोग इसको तैयार कर लीजिए और आपको निश्चित रूप से जो है बेनिफिट आपके आने वाले शिफ्टों में देखने को जरूर मिलेगा। तो आपका देखिए यहाँ पर पहली स्लाइड को चलते हैं और पहला प्रश्न आपका क्या पूछा गया है बार बार कि पहला प्रश्न आपका है कि मानव ने सर्वप्रथम किस धातु का जो है उपयोग किया है। मतलब मानव ने जो है सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया था, तो तांबा। आपको पता है तांबे का, तांबा जो है, तांबे धातु का जो है सबसे पहले, सबसे पहले जो है मनुष्य ने प्रयोग किया हुआ है। यह क्वेश्चन आपका जो है 2 से 3 बार जो है अब तक पूछा जा चुका है। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन आपका है प्रश्न नंबर 2 कि अंगूरों की पैदावार के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है, तो नासिक। नासिक जो है अंगूरों की पैदावार के लिए जो है प्रसिद्ध है। यह क्वेश्चन भी आपका जो है 3 से 4 बार जो है पूछा जा चुका है। तो अब देखिए अगर बात की जाए प्रश्न नंबर 3 की, कोयना बांध किस राज्य में स्थित है, महाराष्ट्र में। बेहद ही इंपॉर्टेंट है आपका यह प्रश्न भी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका, कई बार पूछा जा चुका है। तो ऐसे ये 40 ऐसे प्रश्न आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है और कई बार जो है आपकी शिफ्टों में पूछे जा चुके हैं और उम्मीद है कि आने वाले शिफ्टों में भी यहाँ से प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और लाइक सब्सक्राइब करना न भूलें। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर प्रश्न नंबर 4 आपका है कि शरीफा की फसल कौन से महीने में काटी जाती है, तो नवंबर के प्रारंभ में जो है काटी जाती है। अगर वही प्रश्न नंबर 5 की बात की जाए, ऑस्कर पुरस्कार प्रदान किया जाता है तो National Academy of Motion Picture Arts and Sciences द्वारा जो है आपका जो है ऑस्कर अवार्ड जो है दिया जाता है फिल्मों के क्षेत्र में। अगर बात की जाए प्रश्न नंबर 6 की, प्रश्न नंबर 6 आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका है, कई बार पूछा जा चुका है SSC MTS एग्जाम में। प्रश्न नंबर 6 आपका है, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम हिंदी लेखक कौन था, तो सुमित्रा नंदन पंत। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर प्रश्न नंबर 8 आपका है कि भारत रत्न से विभूषित प्रथम विभूति कौन थे, मतलब कि भारत रत्न से, रत्न से जो है सबसे पहले किसे सम्मानित किया गया था, तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को जो है सबसे पहले जो है सम्मानित किया गया था। और ये कौन थे, तो भारत के प्रथम, भारत के प्रथम जो है उपराष्ट्रपति थे, भारत के प्रथम जो है उपराष्ट्रपति थे। अगर वहीं बात की जाए प्रश्न नंबर 9 की, प्रश्न नंबर 9 आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार आपका जो है पूछा जा चुका है कि मरणोपरांत भारत, भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित जो है सर्वप्रथम मतलब किसे सम्मानित किया गया था, तो लाल बहादुर शास्त्री। जहाँ दोस्तों भारत के जो है दूसरे प्रधानमंत्री थे लाल बहादुर शास्त्री जी को जो है मरणोपरांत जो है भारत रत्न से जो है सर्वप्रथम जो है सम्मानित किया गया था। अगर ये बात की जाए प्रश्न नंबर 10 की, प्रश्न नंबर 10 आपका है कि भारत रत्न से जो है प्रथम विदेशी कौन थे जिनको भारत रत्न दिया गया था, तो खान अब्दुल गफ्फार खान को जो है दिया गया था।
अब चलते हैं हम अगली स्लाइड की ओर, और अगली स्लाइड आपके सामने स्क्रीन पर प्रश्न नंबर ग्यारह आपका है कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जो है जापान पर परमाणु बम कब गिराया गया था? तो एक गिराया गया था आपका छह अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को, एक आपका गिराया था नौ अगस्त को गिराया गया था। तो ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने वाले शिफ्टों में यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। अगर बात की जाए प्रश्न नंबर बारह की, हिमसागर एक्सप्रेस किन दो जगहों के बीच चलती है? तो जम्मू और कश्मीर के बीच जो है यह चलती है। अगर बात की जाए प्रश्न नंबर तेरह की कि उगते हुए सूरज की भूमि किस देश को कहा जाता है? तो जापान को जो है उगते हुए सूरज की भूमि कहा जाता है। यह क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर प्रश्न नंबर आपका चौदह है। तेरह तो आपको पता है कि उगते हुए सूरज की भूमि कहा जाता है जापान को। प्रश्न नंबर चौदह आपका है कि मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल जो है मध्य प्रदेश की राजधानी है। अगर वही बात की जाए प्रश्न नंबर पंद्रह की, टोक्यो जो है किस देश की राजधानी है? जापान की। जापान की जो है टोक्यो राजधानी है। अगर प्रश्न नंबर सोलह की बात की जाए विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो रूस जो है विश्व का सबसे बड़ा देश है। तो ये सब आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं जो कि आपके आने वाले एग्जामों के लिहाज से अगर देखे जाएं तो। यहाँ पे अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन आपका था जो है प्रश्न नंबर अठारह आपका है कि नवंबर, अक्टूबर और नवंबर के महीनों में भारी वर्षा कहाँ होती है? तो कोरोमंडल के तट पर होती है। यह आपका जो है कई बार आपके शिफ्टों में यह प्रश्न आपका आ चुका है। अगर प्रश्न नंबर उन्नीस की बात की जाए तो चेन्नई में दक्षिण पश्चिम मानसून से अन्य स्थानों की तुलना में कम वर्षा क्यों होती है? क्यों अब होती क्यों क्यों है कम वर्षा? क्योंकि मानसून कोरोमंडल तट के समांतर चलता है और चेन्नई बहुत गर्म है और नमी को जो है संघनित नहीं संघनित जो है नहीं होने देता, और ये क्या होती हैं अपतटीय हवाएं होती हैं, इसलिए वहाँ पर बारिश जो है होती है। अगर प्रश्न नंबर अगर बीस की बात की जाए तो प्रश्न नंबर बीस आपका है कि गुवाहाटी से चंडीगढ़ तक मानसूनी बारिश का क्या रुख होता है? तो हाडसन ट्रेड एक वर्ष में। अगर वही बात की जाए प्रश्न नंबर इक्कीस की कि पचास सेमी से कम वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? तो लेह और लद्दाख आपका है। अब चलते हैं अगली अगली स्लाइड की ओर, और अगली स्लाइड आपके सामने स्क्रीन पर, और आपका अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्ताईस आपका कि किस हिमालयी किस हिमालयी चोटी को जो है सागर माथा कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है माउंट एवरेस्ट को, माउंट एवरेस्ट को कहा जाता है। अगर ये बात की जाए इसकी ऊंचाई की तो आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर जो है इसकी ऊंचाई है, और है कहाँ पे ये? तो नेपाल में आपका यह स्थित है। अगर बात की जाए प्रश्न नंबर अट्ठाईस की, गॉडविन ऑस्टिन क्या है? तो आपकी एक चोटी है। अगर बात की जाए प्रश्न नंबर उनतीस की कि ग्रेटर हिमालय का दूसरा नाम क्या है? तो हिमाद्री है। तो ये सब ऐसे प्रश्न हैं जो कि आपके SSC MTS की परीक्षा में जो है इस साल पूछे जा चुके हैं, और आने वाले शिफ्टों में भी हो सकता है कि आपको यहाँ से प्रश्न देखने को मिल जाए। तो चलते हैं अगली स्लाइड की ओर, और अगली स्लाइड आपके सामने स्क्रीन पर प्रश्न नंबर आपका तीस है कि जो नागा टीबा और महाभारत पर्वत श्रृंखलाओं में शामिल है तो निम्न हिमालय। अगर बात की जाए प्रश्न नंबर इकतीस की कि कार्बोरेटर किस इंजन में होता है? तो पेट्रोल इंजन में होता है। अगर बात की जाए प्रश्न नंबर आपका बत्तीस की कि हाइग्रोमीटर किसे मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? तो वायुमंडल में व्याप्त आर्द्रता को मापने के लिए जो है लाया जाता है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर प्रश्न नंबर तैंतीस है कि बालतोड़ा हिमनद कहाँ पर स्थित है? तो है कहाँ पे? काराकोरम पर्वत पर, पर्वतमाला पर स्थित है। अगर बात की जाए प्रश्न नंबर चौंतीस की, का स्थायी बंदोबस्त का सिद्धांत किसने दिया था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने जो है दिया हुआ था।
अगर वही बात की जाए प्रश्न नंबर पैंतीस की, हिमानी बर्फ का जो है विशाल पिंड कहाँ है? तो हिमालय पर्वत के श्रेणी के शीर्ष स्थानों पर छाया करता हुआ आपका यह पिंड है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न नंबर छत्तीस आपका है कि कायांतरित कौन सी सेल है? कायांतरित जो है कौन सी सेल है? तो समांतर संगमरमर सेल जो आपकी होती है वही आपकी क्या होती है? कायांतरित सेल होती है। अब चलते हैं हम अगली स्लाइड की ओर, और अगली स्लाइड आपके सामने स्क्रीन पर। प्रश्न नंबर सैंतीस आपका है कि एक घंटे में एक घंटे में पृथ्वी कितने देशांतर घूमती है? तो पंद्रह डिग्री, पंद्रह डिग्री देशांतर जो है पृथ्वी एक घंटे में घूमती है। अगर बात की जाए प्रश्न नंबर अड़तीस की कि चंद्र ग्रहण किस कारण होता है? जब पृथ्वी जो है सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है तो आपका चंद्र ग्रहण होता है। अगर प्रश्न नंबर उनतालीस की बात की जाए, प्रश्न नंबर उनतालीस क्या था आपका कि ब्रिटिश शासन ने किन स्थानों के बीच पहले जो है रेलवे लाइन शुरू की थी? तो मुंबई से थाने के बीच में जो है शुरू की गई थी। अगर वही बात की जाए प्रश्न नंबर चालीस की कि सह्याद्री पर्वत श्रृंखला के अन्य नाम क्या हैं? तो पश्चिमी घाट हैं। तो ये आपके 40 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न थे, ये आपके 40 ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि आपके अभी तक जो है SSC MTS की एग्जाम में जो है आपके कई बार यह क्वेश्चन आपके पूछे जा चुके हैं। तो आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। और कम से कम आप लोग जो है जो स्टूडेंट जो है अभी जिनका एग्जाम SSC MTS का नहीं हुआ है वो कृपया करके जो है इन क्वेश्चनों का जो है अच्छे से विश्लेषण कर रहे हैं और अच्छे से तैयार करके जाए, और हो सकता है कि यह क्वेश्चन आपको जो है आने वाले शिफ्टों में भी देखने को मिल सकते हैं। धन्यवाद।